Hello and welcome back to my channel Koshish. हमारा आज का टॉपिक है Final Cut Pro 10 browser and timeline playback options क्या क्या है एंड ड्यूरिंग एडिटिंग सारे Playback Options को कैसे यूज़ करना है। वीडियो आगे बढ़ाने से पहले अगर ये वीडियो आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो प्लीज़ फेसबुक पेज को फॉलो कीजिए। अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो यूट्यूब को सब्सक्राइब करो एंड घंटा भी दबा दो। और हाँ, अगर आप नए हैं, इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ इस वीडियो का एपिसोड वन देख के आइए, जहाँ पे मैंने टूल्स एंड इंटरफेस के बारे में बात की है। उम्मीद करता हूँ अब तक आपने सब्सक्राइब तो कर ही दिया होगा एंड घंटा भी दबा दिया होगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। Final Cut Pro 10 आपको डिफरेंट डिफरेंट Playback Option देता है, जैसे projects playback, timeline playback, selected portion playback, playback in different speeds, loop playback and full screen mode. Video playback के बारे में डिटेल में जानने से पहले हम पहले Playback Options एंड शॉर्टकट समझते हैं, ताकि हम अपने ज़रूरत के अनुसार सही ऑप्शन चुनें। इसके लिए हम सबसे पहले Final Cut Pro 10 के मेनू बार में जाएंगे। उसके बाद हम व्यू मेनू ऑप्शन में क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद हमें टाइमलाइन, Browser एंड इवेंट्स के सारे playback and viewing related menu options देखने को मिलेंगे। फिलहाल हम Playback Option पे फोकस करते हैं। Playback Option में सबसे पहला ऑप्शन प्ले, जिसके लिए शॉर्टकट स्पेस और के की। अगर आपको प्रोजेक्ट्स प्रीव्यू चाहिए, टाइमलाइन या Browser, आपको कहीं के भी क्लिप्स प्ले करने हो तो उसके लिए जिस पोर्शन का आपको प्रीव्यू या Playback चाहिए वहाँ पे अपना प्लेहेड ले जाने के बाद स्पेस प्रेस कीजिए तो आपका क्लिप्स नॉर्मल स्पीड में प्ले होने लगेगा। Playback मेनू ऑप्शन में दूसरा option play selection, shortcut slash. अगर आप क्लिप्स के सिर्फ सिलेक्टेड पोर्शन का Playback चाहते हो तो सबसे पहले उस पोर्शन को सिलेक्ट कीजिए एंड उसके बाद स्लैश की प्रेस कीजिए, तो इससे सिर्फ सिलेक्टेड पोर्शन ही प्ले होगा। अगला option play around, shortcut shift and question mark. जब आप एडिटिंग करते हो तो उस दौरान आप कई छोटी-छोटी चेंजेस करते हो। हर चेंजेस के बाद जाहिर सी बात है आप उस चेंजेस का प्रीव्यू लेना चाहोगे। अगर आप स्पेस प्रेस करते हो तो वीडियो कंटिन्यू चलने लगता है टाइमलाइन के एंड तक, या आप जब तक उसको पॉज नहीं करते। तो इस सिचुएशन में बेटर ऑप्शन होता है प्ले अराउंड, जो आपके एडिट या करेक्शन के अराउंड, मतलब प्ले हेड या स्किमर के अराउंड Playback देता है। अराउंड Playback के लिए shift and question mark press कीजिए।
अगला ऑप्शन प्ले फ्रॉम बिगिनिंग। मान लीजिए आप टाइमलाइन के किसी भी पोर्शन पे हैं और आपको बिगिनिंग से प्लेबैक चाहिए, तो shift option and I press कीजिए तो आपका प्लेबैक बिगिनिंग से स्टार्ट हो जाएगा। सेम चीज़ अगर आपको प्लेबैक किसी भी पोर्शन से एंड तक चाहिए तो उसके लिए सिंपल है, shift option and O press कीजिए, जिसको हम बोलते हैं प्ले टू एंड। अगर आप प्लेबैक फुल स्क्रीन में देखना चाहते हो तो उसके लिए shift command and F press कीजिए तो आपका प्लेबैक फुल स्क्रीन हो जाएगा। आप ऑन स्क्रीन इस आइकन पे क्लिक करके भी फुल स्क्रीन प्लेबैक देख सकते हो। अगर आप सिलेक्टेड क्लिप्स, टाइमलाइन या कोई पोर्शन बार-बार देखना चाहते हो तो उसके लिए एक्टिव कीजिए loop playback, shortcut command and L, जिससे आपका लूप प्लेबैक एक्टिव हो जाएगा एंड आप किसी भी प्लेबैक को बार-बार देख सकते हो लूप में। अब बात करते हैं प्लेबैक स्पीड के बारे में। प्लेबैक नॉर्मल स्पीड के साथ-साथ आप fast forward and reverse speed में भी देख सकते हो। अगर आपको प्लेबैक फास्ट एंड फॉरवर्ड में देखना है उसके लिए आप एल की प्रेस कीजिए। अगर आपको स्पीड बढ़ाना है तो आप एल की मल्टीपल टाइम्स प्रेस कीजिए। अगर आप रिवर्स स्पीड में प्लेबैक चाहते हो तो उसके लिए जे की प्रेस कीजिए। अगर आपको रिवर्स स्पीड इंक्रीज करना है तो आप जे की मल्टीपल टाइम प्रेस कर सकते हैं अपने ज़रूरत के हिसाब से। अगर आप आधी स्पीड में प्लेबैक चाहते हो उसके लिए के प्रेस करने के बाद जे और एल की यूज़ कीजिए अपने अपने ज़रूरत के हिसाब से फॉरवर्ड एंड बैकवर्ड के लिए। अभी हम समझेंगे प्लेहेड एंड स्कीमर क्या होता है। प्लेहेड प्लेहेड बेसिकली टाइमलाइन या ब्राउज़र में आपका करंट पोजीशन बताता है। आप इस जगह पे क्लिक करके प्लेहेड को मूव या स्किम कर सकते हो। अगर आपको प्लेहेड का पोजीशन चेंज करना है तो आप डायरेक्टली सिलेक्शन टूल ले जाके उस पोजीशन पे क्लिक कीजिए जहाँ पे आपको प्लेहेड चाहिए। अब बात करते हैं स्कीमर की। स्कीम बेसिकली आपका प्लेहेड का करंट पोजीशन बिना चेंज किए क्लिप्स, टाइमलाइन या ब्राउज़र में क्विक प्रीव्यू के लिए यूज़ होता है। स्कीमिंग के लिए सबसे पहले आप स्कीमिंग को टर्न ऑन कीजिए।
जैसे आपको पहले बताया कि आप प्लेहेड को भी यूज़ करके स्कीम कर सकते हैं, लेकिन इससे प्रॉब्लम ये है कि आपका प्लेहेड का जो एक्चुअल करंट पोजीशन होता है वो स्कीमिंग के साथ साथ चेंज होता रहता है। अगर आप स्कीमिंग ऑन करते हो तो आपको एक स्कीमिंग प्लेहेड दिखेगा जिसको यूज़ करके आप फ्रीली स्कीम कर सकते हो, जिसमें आपका प्लेहेड का पोजीशन में कोई चेंजेस नहीं आता है। अगर आप स्कीमिंग ऑन रखते हैं तो स्कीमर का जो करंट पोजीशन होता है वो एडिट एंड प्लेबैक के लिए डिफ़ॉल्ट पोजीशन हो जाएगा। अगर आप स्कीमिंग ऑफ रखते हैं तो प्लेहेड ही आपका डिफ़ॉल्ट पोजीशन होता है। जब आप स्कीमिंग ऑन करते हो आपको दो और ऑप्शन मिलता है। एक स्कीम विथ साउंड, मतलब अगर स्कीमिंग के दौरान आपको साउंड ऑन चाहिए तो इस आइकन को टर्न ऑन कर दीजिए, तो आप विथ साउंड स्कीम कर सकते हैं। अगर ज़रूरत ना हो तो ऑफ कर दीजिए। अगला जिसको हम स्नैपिंग बोलते हैं। स्नैपिंग बेसिकली आपको क्लिप्स इजीली अलाइन करने में मदद करता है। जब आपका स्नैपिंग ऑन होता है तो आपको इजीली कटिंग पॉइंट्स, क्लिप्स का एंड एंड बिगिनिंग पता चल जाता है। जैसे आप क्लिप्स के एंड या बिगिनिंग में स्कीमर मूव करते हो तो स्कीमर का प्लेहेड का कलर रेड से येलो हो जाता है, जिससे आपको कट्स का एग्जैक्ट पोजीशन पता चल जाता है। जब आप क्लिप्स को अलाइन करते हो, सेम लाइन आपको इंडिकेट करता है सारे क्लिप्स प्रॉपर अलाइन हुआ है। मैं रेकमेंड करूँगा आप स्नैपिंग हमेशा ऑन रखिए। अभी तक जितने भी प्लेबैक शॉर्टकट्स एंड ऑप्शन बताया वो टाइमलाइन एंड Browser दोनों के लिए सेम है।
उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो भी अच्छा लगा। अच्छा लगा तो आपको क्या करना पता ही है, लाइक करो, शेयर करना ना करना आपके ऊपर है, सब्सक्राइब करके जुड़े रहना मेरे साथ ताकि अगला जो भी सीरीज़ है वो आप देख सकते हो। एंड मेरे सारे सोशल लिंक्स मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहाँ पे भी फॉलो कर सकते हैं। आप मेरे साथ व्हाट्सएप में भी जुड़ सकते हैं। इस वीडियो रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, मैं कोशिश करूँगा कि उन सारे प्रॉब्लम्स के ऊपर एक वीडियो बना के आपको रिप्लाई करूँ। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।